अस्सलाम वालेकुम। आज मैंने बनाया है मीठे में कुछ। ये बहुत ही ख़ास Dish है U.P. की, खाने में भी बहुत अच्छी लगती है। इसका बनाना भी आसान है। गांव में तो इसे Lapsi Sohari बोलते हैं या kheer Puri बोल सकते हैं। अगर आपको ये recipe पसंद आएगी तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। इसको बनाने के लिए मैंने 1/2 cup चावल लिया था, नॉर्मल चावल है। इसको मैंने दो घंटा पहले अच्छी तरह से वॉश करके भिगो दिया था। दो घंटे के बाद हम इसे छान लेंगे। छानने के बाद इसका सारा पानी निकल जाएगा। फिर उसे हम एक कॉटन के कपड़े पे रखकर पानी सुखा लेंगे कुछ देर तक। अगर धूप हो तो आप आधा घंटा के लिए धूप में रख दें, वो ज़्यादा बेटर है कि सारा पानी सूख जाए। जब सारा पानी सूख गया तो मैंने इसमें मिक्सी में रख कर इसे पीस लिया है। हमें एकदम बारीक पाउडर की तरह नहीं पीसना, बस हल्का सा दरदरा रहे। उसके बाद मैंने एक लीटर full cream milk लिया है और ये बादाम मैंने काट लिए, दस बादाम थे, ढाई सौ ग्राम शक्कर है, chiraunji है, coconut powder है। अगर आपके पास coconut powder नहीं हो तो आप इसका छिलका निकाल के मिक्सी में पीस लीजिए। और दस ही मैंने काजू लिए हैं। उसके बाद मैंने Milk में <clears throat> जो मैंने चावल पीसे थे वो ऐड कर दूंगी और उसे अच्छी तरह से मिक्स कर दूंगी कि कहीं बीच में गुठली ना रह जाए। और इसे अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद मैं इसे अब बर्नर ऑन करके उस पर रख दूंगी और इसे हम लगातार पकाते रहेंगे। मैंने इस पे रख दिया गैस पे। अब इसे लगातार हम चलाएंगे, नहीं तो ये तली में पकड़ लेगा। और इसे हमें हाई फ्लेम पे मैं पका रही हूँ। इसे तब तक पक, चलाते रहना लगातार जब तक कि इसमें बॉयल होना ना शुरू हो जाए। जैसे ही बॉयल होगा ये थोड़ा थोड़ा सा गाढ़ा होना शुरू हो जाएगा। हम इसे लगातार चलाते रहेंगे। बॉयल होना शुरू हो गया धीरे धीरे। इसे लगातार आप चलाते रहिए। थोड़ा थोड़ा गाढ़ा होना शुरू हो गया है। जब बॉयल होना शुरू हो जाए तो आप फ्लेम मीडियम कर दीजिएगा, इससे बॉयल होने का चांस कम रहेगा गिरने का। अब मैंने इसमें ढाई सौ ग्राम शक्कर डाल दी है और इसे डाल के इसे भी अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे और चलाते रहेंगे।
देखिए ये धीरे धीरे गाढ़ा हो गया है। अब मैं इसमें जो मैंने मेवे काट के रखे थे वो डाल दूँगी। मैंने ये coconut powder डाल दिया है, काजू हैं, बादाम और अब chiraunji डाल देंगे। डालने के बाद इसे फिर हम अच्छी तरह से Milk में मिक्स कर लेंगे और चलाते रहेंगे। देखिए इस तरह से हमारे, हमें बनाना है, कंसिस्टेंसी इसकी इसी तरह से रहेगी। ज़्यादा गाढ़ा नहीं करना क्योंकि ठंडा होने के बाद ये जम जाता है <coughs> और गाढ़ा हो जाता है। बस इसी तरह से रहेगा। अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। खीर हमारी बन के तैयार है। अब हम इसे नॉर्मल टेम्परेचर तक ठंडा होने के लिए रख देंगे। अब दूसरी तरफ हम इसके लिए पूरी बना लेते हैं। इसके लिए मैंने गेहूं का आटा लिया है, इसमें नमक डाला है एक चम्मच और ज़ीरा भून के उसे पीस लिया, वो आधा चम्मच डाली हूँ और इसे नॉर्मल पानी से हम गूंद लेते हैं। उसके बाद हम इसकी छोटी छोटी पूड़ियाँ बना लेंगे। और एक पैन में मैंने oil गरम होने के लिए रख दिया है। उधर oil गरम हो रहा है। अब हम पूड़ी बनाने के बाद इसके हल्के से हल्का हल्का दोनों तरफ से सेक लेते हैं। इसी तरह से हम सारी पूड़ी सेक लेंगे। बस एक साइड से हो जाए तो पलट के बस दूसरी साइड। इसी तरह से मैंने सारी पूड़ियाँ सेक ली हैं बना के। Oil मैंने रख दिया है गरम होने के लिए। Oil इसमें हम पूड़ी हाई फ्लेम पे फ्राई करेंगे। Oil गरम हो गया था, मैं इसे एक एक करके डालती जाऊंगी। इस तरह से हम सारी पूड़ी छान लेते हैं। देखिए कितनी अच्छी से तैयार हुई है। इसी तरह से मैंने सारी पूड़ियाँ छान ली हैं। इधर तब तक खीर भी ठंडी हो गई है। अब हम इसे सर्व कर लेते हैं। देखिए ठंडा होने के बाद देखिए कितनी गाढ़ी हो गई है।
अब हम इसे सर्व कर लेंगे। अगर आपको ये recipe पसंद आए तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। लिंक मैंने सारे डिस्क्रिप्शन में लिख दिए हैं। अल्लाह हाफिज़। Thank you.